हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Study Power Point की एक नए वीडियो लेक्चर में। हमारे किसी एक सब्सक्राइबर ने पूछा था, मतलब स्टूडेंट ने पूछा था कि भाई pencil जो होती है वो कितनी प्रकार की होती है और इसका क्या उपयोग है। आज की इस वीडियो में हम फुल्ली बताने वाले हैं कि pencil कितनी होती है और इनका उपयोग कहां-कहां करते हैं। तो आप इधर देख सकते हैं pencil की पूरी जानकारी लिखी, यानी फुल नॉलेज ऑफ pencil. तो pencil भाई हम इंजीनियरिंग ड्राइंग में जो यूज़ करते हैं, हालांकि आर्टिस्ट लोग वो ज़्यादा यूज़ करते हैं इन सभी पेंसिलों का। pencil कई प्रकार से होती है, लगभग भाई पूरी जो pencil होती है सोलह सत्रह प्रकार से आपकी pencil बनती हैं। तो कहने का मतलब कैसे होती हैं हम बताते हैं आपको। सबसे पहले देखिए जो बेसिक pencil होती है मेरे पास जो है मैं यूज़ करता हूँ या आप भी ड्राइंग के लिए यूज़ करते हैं, वो इस तरीके की pencil यूज़ करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ, हालांकि दिख नहीं रहा होगा, कोई बात नहीं, लेकिन ये HB pencil थी, ठीक है। हमने बेसिक से समझा है कि एच बी और एच बी को मैं इस तरीके का कुछ पहले इस तरह से एक ब्रैकेट में इसको मतलब सर्कल में बंद कर लेता हूं। ये होती है हमारी बेसिक pencil. बेसिक pencil से कहने का मतलब यहां से ऊपर चलते हैं एच, यहां से नीचे चलते हैं तो बी चलता है। आखिर इस one H, two H, three H, four H, five H और इधर one B, two B, three B, four B, five B क्या है और इसका क्या मतलब होता है। तो देखिए सबसे पहले इसके पूरे नाम को हम समझते हैं। एच का मतलब हार्ड होता है, बी का मतलब बोल्ड होता है, ठीक है, बी ओ एल डी। Bold का मतलब यहाँ मोटे से लिया गया है, ठीक है, डार्क से एक प्रकार से कर सकते हैं। हार्ड का मतलब क्या होता है, बोल्ड का मतलब क्या होता है। अगर pencil जितनी बोल्ड रहेगी उतनी मोटी होगी, उतनी ज्यादा उसकी खपत होगी, मतलब उतनी जल्दी जल्दी घिसेगी, ठीक है, जिससे ड्राइंग हमारी मतलब डार्क टाइप की चीजें बनती हैं। इस प्रकार से मैं बता सकता हूं कि अगर बी वाली pencil मान लीजिए थ्री बी वाली लेंगे तो कुछ इस तरीके की ड्रा करेगी, बिल्कुल डार्क, ठीक है, मतलब बहुत ज्यादा और खत्म भी जल्दी से होगी। अगर मैं कहूं यस का मतलब हार्ड होता है, pencil जितनी हार्ड होती है उतनी कम घिसती है और उतना कम और वो चमकीली दिखती है अगर वो कहीं पर हम खींचते हैं तो कुछ इस तरीके की हमारी दिखेगी। देख सकते हो कितना हल्का है और कितना डार्क है, कुछ इस तरीके का अंतर होता है। अब आइए इसका उपयोग कैसे करते हैं, मतलब कहाँ कहाँ करते हैं इसके बारे में थोड़ी बताते हैं। और सत्रह प्रकार के होते कैसे होती है उसको थोड़ा समझ लो कि देखो यार एच बी होता है, ठीक है, सत्रह मतलब सोलह अठारह प्रकार की समझ लो एक प्रकार से होती है। एच बी से लगभग नौ तक ऊपर जाती हैं, फिर इसी प्रकार से लगभग नौ तक नीचे भी आती हैं, जिससे लगभग सोच सकते हो कि अठारह उन्नीस मतलब या सत्रह तक समझ लो हो जाती हैं pencil, कुछ इस प्रकार से होती हैं। अब देखो भाई जहां पर डार्क दिखाना हो, अब pencil थोड़ी डार्क हमें दिखानी हो तो यहां से इस्तेमाल करेंगे, अगर हमें कम दिखानी मतलब चमकीली दिखानी हो तो हाँ। और देखो ध्यान रहे सभी लोग इन सभी pencil का यूज नहीं करते, इन सभी को आर्टिस्ट जो होते हैं, मतलब जो स्क्रैच मतलब क्या बोलते हैं स्क्रैच ऐसे कुछ करके बोलते हैं उसको, जो बनाते हैं भाई इस तरह से फिगर वगैरह करके वो लोग इन सभी pencil का यूज करते हैं। दूसरी लोग यूज करते हैं ड्राइंग में, और ड्राइंग में सभी नहीं करते, इसका ध्यान रखना गाइस। ड्राइंग में इसका, इन सभी का यूज वो क्या करते हैं, मैकेनिकल वाले ज्यादा करते हैं, मैकेनिकल हो सकता है सिविल वाले भी शायद करते हैं, लेकिन हम लोग फर्स्ट सेमेस्टर में हैं तो हम लोग जनरली किसका इस्तेमाल करते हैं, HB pencil का। लेकिन मैं बता दूं कि पेपर में कौन सा यूज करना है, ये सबसे बहुत इंपॉर्टेंट बात है। पेपर में भाई आपको पता होना चाहिए कि ड्र-, मतलब एच बी यूज करें कि एच यूज करें कि 2H यूज करें, इनका ध्यान रखना। देखिए एच बी में भी दो तरीके की pencil आती है, एक तो हमारी सॉफ्ट वाली होती है, दूसरी डार्क वाली होती है। तो ये वाली देख सकते हो, मेरे पास जो pencil है ये है अप्सरा की pencil, छोटी हो गई है कोई बात नहीं, अप्सरा की है, ये सॉफ्ट वाली है, ठीक है। और इसकी दूसरी आती है थोड़ा कलर वगैरह करके आती है, जिसे यहाँ पर देख सकते हो थोड़ा नीली टाइप का दिखाया गया है, लेकिन वो शायद मतलब आपको या ब्लैक पूरी दिखे, और उसका ये जो इस, मतलब इसकी क्या बोलते हैं, लकड़ी जो होती है, ऊँट से लगी होती है, ये दूसरे कलर में होती है, ठीक है। तो वो जो होता है एच बी होती है लेकिन डार्क होती है। तो पेपर में भैया कौन सा इस्तेमाल करें ये तो बता दो। तो लो सुन लो भाई, पेपर में मैं कौन सा इस्तेमाल किया था और आपको मैं क्या कहूंगा रिकमेंडेड। देखिए जो ड्राइंग शीट, अभी आप जब कॉलेज में हैं तो आपको चार्ट पेपर पर या तो कॉपी पे बना काम चलना है, लेकिन जब बोर्ड पेपर जाओगे देखने ना, वहां आपको ड्राइंग शीट मिलेगी। ड्राइंग शीट जो आपकी होती है ना वो मोटी होती है, ठीक है, मोटी होती है। और ध्यान रहे ड्राइंग दोनों तरफ यूज करके आपको ईडी बनाना है, ठीक है ना, दोनों तरफ यूज करके इसका ध्यान रखिएगा, हिसाब से बनाइएगा, नहीं कि खूब बड़ा बड़ा बना दें, मतलब बड़ा बड़ा नहीं, थोड़ा ज्यादा स्पेस लेकर जगह कम हो जाए भाई, नंबर खत्म हो जाए, ठीक है। तो इसका ध्यान रखना है आपको। तो अब हम बताते हैं कि इन सभी जो एच की पेंसिलें थी कि अब ड्राइंग की बात तो हो गई भाई कि अभी जो मैकेनिकल वगैरह वाले ये सब यूज कर लेंगे, अभी भाई वो चीजें भूल गए जो बताने थे, लेकिन हाँ HB pencil कौन सी यूज मैं किया था वो बता देता हूँ। तो आपको जो pencil यूज करना है वो डार्क वाली, आपको 2-3 pencil लेकर जानी है, और इस मतलब कोशिश करिएगा कि सबकी दो-दो pencil कम से कम ले जाइए, लगभग 6 pencil आप खरीद लीजिए। एक तो एच बी की सॉफ्ट वाली जो रहेगी, मतलब मीडियम रेंज की जो इस तरह मेरे पास है, इसको कुछ खरीद लीजिएगा दो लगभग। एच बी की डार्क भी आती है, अप्सरा की लीजिएगा, थोड़ी अच्छी होती है, और इसकी डार्क लीजिएगा, इसको भी दो चीज खरीद लीजिएगा, एक सॉफ्ट वाली, दो डार्क वाली, ठीक है। फिर उसके बाद, उसके बाद गाइस आपको क्या करने हैं और मैं बताता हूं। इसके बाद एक 1B करके लेना, ठीक है, 1B करके ले लेना, शायद 1B को देख लेना, मैच कर लेना, वहां से पूछ लेना जिस शॉप से लोगे। 1B और एच बी डार्क वाली क्या, हालांकि हमने 1B नहीं खरीदा अभी तक, आ, इसी से मैंने काम चला लिया था, क्योंकि गाइस जब हम वहां पे होते हैं ना ड्राइंग में, और जो ड्राइंग शीट मिलती है उस पर, आ, एक ही बार में कोशिश करना ज्यादा गल, ना गलती ना हो, नहीं तो दिक्कत हो जाती है, क्योंकि छप जाता है वो तुरंत। और वहां पर ना वो जो ड्राइंग होती है बहुत चमकीली टाइप की होती है, उस पर जब ये वाली जब चलाओगे ना एच बी सॉफ्ट वाली, तो भाई दिखती ही नहीं है। मैं डार्क यूज कर रहा था तो भी नहीं दिख रही थी, लेकिन मैं उसको दो बार काम करके अच्छे से बना रहा था, ठीक है। तो आप इसका ध्यान रखिएगा। और यश इसका भी दो ले लेना, अगर देखना कि एच बी डार्क और ये दोनों सेम है तो मत लेना, चल जाएगा इसको। लेकिन एक 1H भी ले लेना, क्योंकि कुछ चीज़ें मैंने जब क्वेश्चन बताए थे तो उसमें मैंने कहा था बहुत हल्का खींचते हैं भाई, तो हल्का खींचने के लिए एक हार्ड वाला ले लोगे तो काम चल जाएगा, सिर्फ आप दिखेगा, ज़्यादा वहाँ डार्क करने का हमको जब जरूरत नहीं पड़ती तो वहाँ पे हम इसका इस्तेमाल कर लेंगे और इसका इस्तेमाल सब कुछ कर लेंगे इन सभी पेंसिलों का इस तरह से। यानी आपको कहने का मतलब यार 8 pencil खरीद लेना, ठीक है। अब कुछ लोग कहेंगे भाई 8 pencil क्यों, मैं तो एक ही करता, भाई आपकी जो इच्छा है करना, लेकिन मेरा जो काम था मैंने बता दिया। एक भाई ने पूछा था कि pencil का उपयोग कहाँ करते हैं, तो सब कुछ यार यहाँ पर डिटेल से समझा लिया। इन एच का मतलब क्या होता है, इन बी का मतलब क्या होता है, जानकारी मतलब काफ़ी अच्छी थी, हमने कोशिश जुटा ली भाई सर से अपने पूछ के। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगा, पसंद आई तो प्लीज लाइक करना तो नहीं भाई, लाइक तो बनता है ना, इतनी मेहनत कर रहे हैं। इस समय रात की 11 बजे तब जाके वीडियो शूट रही है, ठीक है, और तारीख है बीस टेन टू थाउजेंड नाइनटीन, ठीक है। तो ये बेसिकली आपकी pencil के बारे में जानकारी थी। और कोई डाउट्स है तो कमेंट कर देना, मैं नेक्स्ट वीडियो इसी तरीके से आपको बनाकर दे दूंगा जिसमें आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और सबको नॉलेज। और शेयर तो बनता है भाई, शेयर करोगे ना तभी सभी दोस्तों को पता हो पाएगा कि भाई pencil इतनी होती है और इसका उपयोग कहाँ कहाँ करें कि हमको अच्छा मतलब किस तरह से ड्राइंग में यूज करेंगे तो अच्छा हमें रिस्पॉन्स मतलब रिजल्ट मिलेगा। तो बस यार वीडियो एंड करते हैं, मैं मिलता हूँ किसी ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।